दुनिया जिसके टुकड़ों पर पलती है जिसे अन्यदाता कहती है आज उसके साथ कदम से कदम मिला कर चलती भी नजर आ रही है आज राट में मुलाइन सिंग यूथ वरिगेट के जिलाध्यक्ष दानिस खान को पुलिस ने नजर बंद कर लिया उनका कहना था कि आज हम सब समाजवादी मिलकर किसानों के समर्थन में रैलिया निकालने वाले थे जब पुलिस को इसकी जानकारी हुई तो आज रात से ही उनके घर पर पहरा बिठा दिया गया दानिस खान जी ने ये भी कहा कि हम लोग किसानों के समर्थन में हैं और किसानों का साथ हमें साथ देते रहेंगे किसानों के साथ उनके सुख दुख में हम साथ रहेंगे समर्थन देंगे और उनकी लड़ाई साथ मिलकर लड़ेंगे उन्होंने ये भी कहा कि मैं भी एक कास्तकार हूँ मैं भी एक किसान का बेटा हूँ तो मैं किसानों के लिए पूरी तरीके से समर्पित रहूंगा और छेतर भर से, हर गाउं से, देज़ भर से, दुनिया भर से किसानों के समर्थन में लोग आ रहे है हलागी सरकार का कहना है कि किसानों के लिए, किसानों के लिए ये जो तेन किर्सी बिलें बहुत फाइदे मन्द होगे और जो बिचोलिये हैं वो इस कानून बिल से फरंदू किसानों का डर ये है कि MSP खत्म कर जी जाेगि CAPC मंडिया है वो खत्म कर दी जाेंगी जिसकी वएसे किसानों का सोसर होगा किसानों का कहना है कि MSP उन तीन कानूनों में उन तीन विलों में क्यों नहीं लिखित में दिया गया किसानों को डर है कि आखिर सरकार की ये मन्साय की एपीमसी मंडिया खत्म हो जाए हलाकि सरकार ने इस बात को खारच किया है सरकार ने कहा है कि जो MSP है वो खत्म नहीं की जाएगी देखिए विस्तिज रिपोर्ट और जिलाद धेक्स मुलाइम सिंग यूथ व्रिगेट के जिलाद धेक्ष दानिस खान जी की बैट नमस्कार जंता काराज न्यू चेनल में आप सभी का स्वागत है हमारे साथ है मुलाइम सिंग यूथ व्रिगेट के जिलाद धेक्ष दानिस खान जी जिनके घर के बाहर पहरा बैठा है ये बताएंगे ये पहरा क्यों है जैसा कि मुझे अभी इनोंने आउगत कराया कि किसानों के साथ खड़े होके आंदोलन करने वाले थे आज रैलिया निकालने वाले थे इस वएसे इनके घर के बाहर पुलिस का पहरा है क्या कहेंगे आप इस वारे में आज माननी राष्टी अद्ध्यक्ष पूर मुखमंत्री अखले सियादो जी के नितवत्त में पूरी समाजबादी पार्टी के कारकरता और पूरी समाजबादी पार्टी के नेतगार आज किसानों के सम्मान में रैली सामेल होने वाले थे आज 11 बजे से रैली थी जिससे आज की मौझूदा सरकार योगी सरकार किसानों के साथ पक्षपात करते हुए उनको दिल्ली में घुसने नहीं दिया जा रहा है उनकी बात नहीं सुनी जा रही वो वेचारे उनकी महलाएं वो किसान मजदूर हम लोग भी किसान हैं हम समाजबादी पार्टी से जोड़े हैं मगर हम पहले किसान हैं तो हम लोगों की बात नहीं सुनी जा रही सरकार में उन सबस्क्राइब पार्ट पुलिस को सबस्क्राइब हैं एक बात और मुझे बताइए जैसे लोग कहते हैं या सरकार में ema सामाजबादी64 संद्सक्राइब करा। किसान है उनकी फसल को जो किराम बिचोली है जो बीच के ब्यापारी है वो कम रेट पर करीद के ऊपर बड़े अच्छी रामों में बेच रहे हैं किसानों को उनका मूल नहीं मिला है सरकार सरकार इन बिलों में यही कहा है कि जो मतब बिचोली है उनको सरकार यह करिए बिचोली को हमने खत्म कर दिया है और तो उस पर क्या कहेंगे मैसपी लागू करें ना मैसपी में किसानों का लाब होगा उनको सही धर मिलेगी कि MSP Vी लागू कर दें तो उसमेंका फायदा होगा उनके जो मैंनत को तपे पानी लगा आँड से सरकार कोई मदद नहीं कर रही吗 किसानों की बिल्कुल सरकार को इस बारे में सोचना होगा और किसान जो की लड़ाई लड़ रहे हैं ग्यारा दिनों से दिली बॉर्डर पर बैठे हुए हैं सरदी जिल रहे हैं और पुलिस की सक्ती जिल रहे हैं तो उनका जो किसानों का कहना है या दानिस खान जी के जो दान तो हम करेंगे फिलिस रहें किसानों के साथ हैं उमर्टे दम तक किसानों के साथ रहें साहिए हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद